क्या अदानी यहाँ पे orient cement में निवेश करने वाला है? क्या अदानी ने ऑलरेडी jp associate में इन्वेस्ट कर चुका है? देखो मेंबर्स, यहाँ पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज आ रही है अदानी ग्रुप के बारे में और उसी न्यूज की वजह से अगर आप बात करने जाए तो jp associate का स्टॉक आठ रुपए से बढ़ के चौदह रुपए तक जाता हुआ दिखाई दिया। और इवन आप देखोगे यहाँ पे orient cement का स्टॉक फ्रॉम 140 ये स्टॉक आपको 200 तक जाता हुआ दिखाई दिया, वो भी दो तीन महीने के अंदर अंदर। तो क्या ये न्यूज सही है? ये सभी चीजें बताऊंगा, वीडियो अंत तक देखिएगा। और अदानी ग्रुप में बहुत सारी दूसरी न्यूज आ रही है जो काफी हद तक पॉजिटिव है, ये बहुत काम आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे welcome मैं आपको करना चाहूंगा यहाँ पे हमारी चैनल के अंदर stock market funda. अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम लोग डेली इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपके लिए लाते रहते हैं। ठीक है, चलिए फटाफट आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। देखो मार्केट में अदानी ग्रुप पे कंटिन्यूअसली न्यूज पे न्यूज आ रही है। आप सभी जानते हैं कि अभी अदानी पे कोर्ट केस चल रहा था, हालांकि ये कोर्ट केस कंटिन्यूअसली डिले हो रहा है। अगर आप बात करें चाहे कोर्ट केस की, तो देखो यहाँ पे कोर्ट केस पहले ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर को होने वाला था, अभी ये डेट मूव होके यहाँ पे थर्टी ऑफ अक्टूबर होती हुई आप लोगों को दिखाई दी है। लेकिन देखो एक सिंपल वर्ड में अगर पूछने जाए कि सर ये डेट जो कोर्ट केस की है वो कब तक यहाँ पे रहेगी, कब तक एक्सटेंड होती रहेगी, क्या यहाँ पे कोई सुनवाई होगी कि नहीं होगी? देखो ऐसे जनरली हम लोग यहाँ पे कोई टिप्पणी नहीं कर सकते कि यहाँ पे सुनवाई होगी कि नहीं होगी, लेकिन अगर बात करनी जाए तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है। ठीक है, अगर आप नेट पे सर्च करने जाए अदानी ग्रुप के बारे में तो आपको यहाँ पे ऑपोजिशन जो है वो कंटिन्यूअसली अदानी पे टिप्पणी करते रहते हुए दिखाई दिए। तो ऐसे टाइम पे इलेक्शंस है 2024 में, और अगर अदानी पे कुछ नेगेटिव हो जाता है डेफिनेटली तो एक बहुत बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट यहाँ पे एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट को पड़ सकता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं यहाँ पे ऑपोजिशन कितना यहाँ पे एलिगेशंस लगाते रहते हैं। ठीक है, तो अगर वन वर्ड में पूछने जाए मुझसे तो यहाँ पे देखो मैं सिर्फ इतना ही बोलना चाहूंगा कि चांसेस बहुत बहुत कम है कि इलेक्शन से पहले कोई सुप्रीम कोर्ट का अपडेट नेगेटिव साइड पे हो या कोई अपडेट भी हो। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक ही महीने के अंदर यहाँ पे कंटिन्यूअसली डेट चेंज को, चेंज होती हुई दिखाई दी। पहले कुछ तेरह अक्टूबर के आसपास था, अभी बीस अक्टूबर, अभी ये तीस अक्टूबर होता हुआ दिखाई दिया है। ठीक है, तो जैसे कि मैं आपको समझा ये डेट मे बी शायद चेंज और भी होती हुई दिखाई दे सकती है। अगर कुछ भी हुआ डेट में या फिर कोर्ट केस के अंदर तो हम लोग आपके लिए अपडेट्स लाते रहेंगे। ठीक है, बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। अब देखो ये न्यूज बहुत बड़ी है जो फ्राइडे I think आ चुकी है, और अदानी ग्रुप ने अपनी एशिया की बिगेस्ट लोन जो अंबुजा एसीसी को एक्वायर किया था, ठीक है, उसको रिफाइनेंस कर दिया गया है। ओके, अब देखो ये कितना बड़ा पॉजिटिव है। देखो रिफाइनेंस वैसे अगर देखने जाए तो थोड़ा सा नेगेटिव होता है, क्योंकि आपकी डेट को आप यहाँ पे रिफाइनेंस कर रहे हो, डेट को खत्म नहीं कर रहे हो आप, या आप तो वापस लोन ले रहे हो या फिर उस पर कुछ और कर्जा कर रहे हो। ठीक है, इन शॉर्ट में लोन एक्सटेंड की जा रही है।
आई बात समझ में? तो लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है, ये न्यूज पॉजिटिव किस तरह से है? तो देखो आप सभी जानते हैं कि जो हिंडनबर्ग की न्यूज आ रही थी उसकी वजह से काफी लोगों ने लोन देने से इनकार कर दिया गया था। पहले इंडिया में यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा ने ना बोला था, फिर हाँ बोल दिया, और ग्लोबल मार्केट के अंदर भी इनके जो बॉन्ड्स थे ग्लोबल मार्केट के, ठीक है, उसको नलीफाई कर दिया, यानी कि बॉन्ड की वैल्यू पूरी जीरो कर दी गई, ठीक है। यानी कि मान लो किसी ने बॉन्ड को गिरवी रख के लोन लिया होता तो उसको वापस कुछ और गिरवी रखना पड़ता, क्योंकि इसकी वैल्यू जीरो हो चुकी थी। तो इसकी वजह से अदानी की रेपुटेशन बहुत खराब हुई थी हिंडनबर्ग की वजह से। लेकिन ये जो लोन रिफाइनेंस हुआ है, एशिया का बिगेस्ट लोन जो रिफाइनेंस हुआ है, ये काफी हद तक पॉजिटिव सेंटीमेंट दर्शाता है कि अदानी ग्रुप अभी भी मार्केट पे है, अभी भी इसकी फाइनेंशियली पोजीशन स्ट्रांग है। देखो यहाँ पे ये जो वर्ड है ये बहुत पॉजिटिव मायने करता है, क्योंकि देखो ये वर्ड की वजह से एफआई का भरोसा वापस स्टॉक में या बॉन्ड्स में आ सकता है, ठीक है। देखो अदानी ग्रुप का सिर्फ स्टॉक नहीं होता, अदानी ग्रुप के बॉन्ड्स भी होते हैं, लोकल बॉन्ड्स, ग्लोबल मार्केट में बॉन्ड्स होते हैं, वो भी काफी तक इंपैक्ट करते हैं। तो बॉन्ड की जो वैल्यू पॉजिटिव रहती है तो स्टॉक भी पॉजिटिव रहने की उम्मीद रहती है, ठीक है। तो अगर बात करने जाए तो इतना पॉजिटिव कैसे कि सिर्फ ये सेंटिमेंटली अदानी अंबुजा स्टॉक्स को ज्यादा गिराएगा नहीं, ठीक है। अगर कुछ एबीसी और नेगेटिव आ जाता है जैसे कि कोर्ट केस में, तो मे भी शायद फॉलो हो सकते हैं, बाकी अभी के लिए ज्यादा गिराने की उम्मीद, अ, स्टॉक में नहीं दिखाई दे रही है। ये बात हो गई, ठीक है। ये सेकंड पॉजिटिव न्यूज जो आप लोगों को फोकस करनी चाहिए। अब बात आ जाती है तीसरी पॉइंट जो है जेपी एसोसिएट्स की। अब देखो जेपी एसोसिएट्स अगर आप देखोगे तो स्टॉक नीचे के लेवल से काफी रिकवरी करता हुआ दिखाई दिया। आप यहां पे देख सकते हैं 25 अगस्त यानी कि दो महीने पहले अप्रोक्सीमेटली अगस्त से ये स्टॉक सितंबर, अ, माफ कीजिएगा अक्टूबर तक आठ रुपए का स्टॉक फोर्टीन रुपीज यानी कि ऑलमोस्ट डबल होता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। और ये न्यूज क्या थी तो क्या यहाँ पे जेपी एसोसिएट को यहाँ पे टेक ओवर करने वाला है अदानी ग्रुप। लेकिन मैं देखो हमेशा हमारे व्यूअर्स को बोलता हूं, देखो ध्यान से समझना जो बोलने वाला हूं, कि मार्केट में न्यूज बहुत खराब चीज होती है, न्यूज को कंफर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो कि जेपी एसोसिएट में यहाँ पे बोल दिया कि भाई अदानी लेने वाला है, लेकिन नीचे आप डिटेल नहीं पढ़ते। देखो ये जो आर्टिकल्स होते हैं ना उसकी हेडलाइंस बहुत खराब चीज होती है, आप नीचे डिटेल नहीं पढ़ते। नीचे डिटेल में लिखा होता है कि भाई ये सोर्सेस की तरफ से आ रहा है, ठीक है, सोर्सेस की तरफ से न्यूज आ रही है कि जेपी एसोसिएट्स को अदानी टेक ओवर कर सकती है। अब ये सोर्सेस कंफर्म है कि नहीं ये आपको भी नहीं पता और आपने शायद पढ़ा भी नहीं होगा, और ये सोच के कि भाई अदानी के अदानी टेक ओवर करने वाला है, आप लोग स्टॉक को खरीद लेते हैं, चाहे फिर आठ रुपए पे खरीदते हैं या फिर बारह या फोर्टीन रुपए पे आप खरीदते हैं। फिर क्या हो जाता है कि भाई ये न्यूज अफवाह हो जाती है, गलत हो जाती है। अगर मैं बात करना चाहूं तो यहाँ पे जेपी एसोसिएट्स ने खुद कमेंट्री ये बोली है, यानी कि मेंशन किया है कि भाई ये न्यूज इनकरेक्ट है, ठीक है, मैं नहीं बोल रहा हूं, जेपी एसोसिएट्स वालों ने बोला है। हालांकि अदानी को पूछा गया था लेकिन अदानी ने कोई टिप्पणी करने से इनकार कर दिया गया, लेकिन जेपी, जेपी एसोसिएट्स से पूछा गया तो इन लोगों ने क्लियरली बोला कि भाई ये एक्चुअली इनकरेक्ट है, ठीक है। तो शॉर्ट एंड सिंपल में ये स्टॉक्स में प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिखाई दे सकती है और फ्राइडे ये स्टॉक फॉल भी करता हुआ दिखाई दिया। क्लियर? तो शॉर्ट एंड सिंपल में ये समझो कि अगर कोई अफवाह आती है उसको देख के लॉन्ग टर्म मत करो। हाँ, अगर आपको ट्रेडिंग करनी है, आपको ट्रेडिंग आती है शॉर्ट टर्म के लिए, स्विंग ट्रेड के लिए, जैसे कि आठ का चौदह हो गया तो आप ट्राई करना चाहते हैं, कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म काफी रिस्की हो जाता है क्योंकि इसी न्यूज की वजह से स्टॉक भागा था तो इसी की न्यूज की वजह से स्टॉक वापस गिर सकता है। ये क्लियर? तो हमेशा ये चीजें ध्यान में रखनी है। सेकंड आ जाता है orient cement के बारे में। अब देखो orient cement में भी सेम न्यूज आती हुई दिखाई दी। अब यहाँ पे देख सकते हैं अठारह अक्टूबर की है, करीब करीब एक बजे के आसपास आती हुई दिखाई दी है कि orient cement के अंदर अपना स्टेक बेचने वाले हैं इनके जो मेन प्रमोटर है, ठीक है, सी के बिरला, वो यहाँ पे अप्रोच करते हुए दिखाई दे गौतम अदानी जी को कि उनका बिजनेस वो लोग सेल करना चाहते हैं, ठीक है। तो उनको प्रायोरिटी दी गई है अदानी ग्रुप को, ओके। उसकी वजह से अगर आप देखोगे तो orient cement का स्टॉक ऑलरेडी नीचे के लेवल से काफी भाग चुका है। हालांकि मैं बताना चाहूंगा मार्केट में न्यूज पहले से अंदर आ जाती है, उसके बाद न्यूज पब्लिश करते हैं और बाद में जैसे कि बोलते हैं पंप एंड डंप, फिर न्यूज कभी-कभी अफवाह हो जाती है ज्यादातर और स्टॉक बाद में गिर जाता है, ठीक है। तो आप यहां पे डेफिनेटली देख सकते हैं, यहां पे देखो industrialist C K Birla approach Ambuja cement owner Gautam Adani ji to sell his promoter stake in a listed Orient Cement according to a news report. देखो ये क्या वर्ड लिखा है, थोड़ा वर्ड पे फोकस करना, according to a news report, ठीक है। देखो सीके बिरला ग्रुप के जो चेयरमैन है, ठीक है, उन्होंने आ, काफी हद तक जो रिपोर्ट्स आ रही थी उसको टर्न डाउन कर दिया गया है, यानी कि ये लोग दूसरे को बेचना नहीं चाहते अपना orient cement का बिजनेस, ये सिर्फ अदानी को बेचने की कोशिश करने वाले हैं, ठीक है। तो ये न्यूज आती हुई दिखाई दी, इसकी वजह से स्टॉक भागा है। लेकिन मैं हमेशा बोलता हूं कि भाई ये न्यूज को देख के मत कूदना। मुझे एक दो क्वेरीज आई थी यहाँ पे कमेंट के अंदर कि क्या orient cement में एंट्री की जा सकती है, ठीक है, क्योंकि स्क्रीनर के अंदर भी अपडेट होता है, एफआई भी खरीदते हैं और बाद में न्यूज आ जाती है कि भाई ये हो रहा है, अदानी ग्रुप लेने वाले वगैरह वगैरह, ठीक है। अगर ऐसी कोई न्यूज आती है, देखो मोमेंटम अच्छी होती है तो डेफिनेटली पॉजिटिव माना जा सकता है, कंपनी के रिजल्ट आते हैं तो डेफिनेटली पॉजिटिव माना जा सकता है, लेकिन कोई न्यूज आती है कि भाई कोई बंदा टेक ओवर करने वाला है और वो न्यूज कंफर्म नहीं होती तो रिस्की हो जाता है स्टॉक की मोमेंटम पे एंट्री करना, ठीक है। तो वन वर्ड में answer, be cautious, be careful. ये न्यूज बाद में सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, लेकिन आपको कॉशियस काफी तक रहना है क्योंकि कुछ भी हो सकता है, आप फंस सकते हैं। क्लियर? तो ये सभी न्यूज यहाँ पे इंपॉर्टेंट थी अदानी ग्रुप के लिए। अब बात आ जाती है यहाँ पे कि अदानी ग्रुप में अभी आगे क्या हो सकते हैं, स्टॉक की मोमेंटम हमको यहाँ पे थोड़ी बता दीजिए कि क्या मोमेंटम आगे चल के हो सकती है। देखो अगर वन वर्ड में पूछने जाए तो मैं पहले ही बता चुका हूं कि अदानी ग्रुप जब तक कोई ठोस न्यूज नहीं आ जाती तब तक ये स्टॉक साइडवेज रहेगा। ये मैं स्टार्टिंग से बता चुका हूं जब से ये स्टॉक यहां पे जुलाई मंथ से था, ठीक है। और एसएमएफ की एनालिसिस काफी तक सटीक है क्योंकि जिस तरह से मैंने आपको समझाया था ये स्टॉक अभी तक ये साइडवेज है, ठीक है ना, अभी तक साइडवेज है। तो मैंने जब तक ये लेवल बोले हैं 2800 अप्रोक्सीमेटली अप साइड के, डाउन साइड के 2000 के नीचे सेफ्टी के लिए हम लोग पकड़ के चल सकते हैं। तो जब तक ये लेवल टूटे नहीं तब तक यहाँ पे कुछ भी कहना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। और जैसे कि मुझे अंदाजा लग रहा है, अब ध्यान से सुनना, मुझे जो अंदाजा लग रहा है कि भाई ये जो कोर्ट केस है वो लंबा चल सकता है और उससे पहले मे भी कोई नेगेटिव न्यूज शायद नहीं आ सकती, पता नहीं आएगी कि नहीं, लेकिन चांसेस अभी के लिए कम है बेस्ड ऑन द रिजल्ट. अगर रिजल्ट कुछ आ जाते हैं बड़े अप्स एंड डाउन तो प्रॉब्लम आ सकती है। बाकी रिजल्ट या बोल सकते हैं कि इलेक्शन 2024 तक चांसेस है कि स्टॉक में शायद कोई मोमेंटम बड़ी वाली ना आए, ठीक है। तो अभी के लिए जितने भी स्टॉक्स है टोटली साइडवेज है, ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर। अंबुजा हो जाए, इवन अंबुजा के लिए न्यूज पॉजिटिव, लेकिन ये अभी भी साइडवेज है। ए डब्ल्यू एल भी साइडवेज है, अदानी ग्रीन भी साइडवेज आपको दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। मतलब हल्के फुल्के मोमेंटम रह सकती है, लेकिन ज्यादातर साइडवेज आपको ही दिखाई दे सकता है, ठीक है। एक न्यूज पॉजिटिव जो मैं आपको बताना चाहूंगा जो आपकी बहुत काम आ सकती है, और वो है अदानी पावर के एफआई की डेटा जो सितंबर और क्वार्टर में अपडेट हुए हैं। सी सितंबर क्वार्टर के अंदर आप यहां पे देखो, प्रमोटर ने अपना स्टेक हल्का सा कम किया है करीब करीब पांच परसेंट का, लेकिन यहां पे आप देखोगे तो एफआई ने स्टेक अप्रोक्सीमेटली छह परसेंट का स्टेक इंक्रीज करते हुए दिखाई दिए, म्यूचुअल फंड भी स्टेक अपना इंक्रीज करते हुए दिखाई दिए, और जहां से स्टेक आया है वो है रिटेल निवेशक। रिटेल निवेशक का स्टेक कम हुआ है अदानी पावर के अंदर, तेरह परसेंट से कम होकर साढ़े ग्यारह पौने बारह परसेंट होता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है। तो एफ I D I ने अदानी पावर के अंदर खरीदारी की है, और अदानी पावर अगर आप देखोगे यहां पे सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया। तो ब्लाइंडली एंट्री मत करना, ये सपोर्ट है, मोमेंटम नहीं है। स्टॉक की फ्रेश मोमेंटम टेक्निकल चार्ट के हिसाब से 360 या 370 के ऊपर आ सकती है अभी के लिए। एक 400 का रेजिस्टेंस है, तो 370 ब्रेक करेगा तो 400 तक जा सकता है, 400 ब्रेक करेगा तो फिर ये नया फ्रेश हाई बना सकता है। तो अभी के लिए पॉजिटिव है, लेकिन साइडवेज अभी के लिए स्टॉक हो चुका है, पॉजिटिव टू साइडवेज मतलब क्लियर। एंड अगर बात करनी चाहिए दूसरे स्टेक्स के बारे में, तो हल्के हल्के स्टेक्स दूसरे में डिक्रीज हुए हैं। सितंबर क्वार्टर में अदानी ग्रीन में थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, अदानी एंटरप्राइज में स्टेक वैसे काफी अच्छा डिक्रीज हुआ है, एफआई का, डीआई का इंक्रीज हुआ है स्टेक, ठीक है। एंड, uh, अदानी विलमार की बात करने जाए तो एफआई ने स्टेक डिक्रीज किया है, एंड अदानी ग्रीन की बात करने जाए तो अदानी ग्रीन में भी स्टेक हल्का सा डिक्रीज हुआ है। तो मोटा मोटा अदानी पावर में स्टेक इंक्रीज एफआई का अच्छा खासा है, एंड अदानी एंटरप्राइज में एफआई का स्टेक अच्छा खासा डिक्रीज हुआ है। तो ये आप लोगों को जाननी जरूरत है, क्लियर। तो होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ में होगा। मैंने आपको क्लियर कट समझाने की कोशिश की है कि अदानी ग्रुप में क्या हो सकता है, orient cement में एंड जेपी एसोसिएट्स में। फिर कोई डाउट रहता है कमेंट जरूर कर दीजिएगा, और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आप यहाँ पे टेलीग्राम में नहीं है तो यहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं, सर्च करना है my StockMarket Funda Telegram channel के अंदर। एंड अगर आपको हमारा, अ, ग्रुप ज्वाइन करना है डिस्कशन के लिए या फिर आपको कुछ जानने के लिए, इन्फॉर्मेशन के लिए, तो डेफिनेटली ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी लिंक से Demat Account ओपन कर सकते हैं एंजल में, FYERS, Upstox, Paytm money, Alice Blue, ठीक है। कोई भी एक में जाके Demat Account ओपन कीजिए, हमारी लिंक से ओपन करोगे तो आप यहाँ पे हमको क्लाइंट आईडी ईमेल, ईमेल कीजिए आप, ठीक है, अपनी क्लाइंट आईडी, और ग्रुप में हम लोग आपको चेक करके ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो डेफिनेटली ये पूरी डिटेल मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। बाकी देखो बहुत सारे स्टॉक्स हम लोग बताते रहते हैं, वो आप जाके जरूर चेकआउट कीजिए। पेटीएम के रिजल्ट, कौन से स्टॉक के अच्छे रिजल्ट आए, स्क्रीनर मैंने नया बनाया है वो भी आप जाके चेक कीजिए, समझिए, आपको बहुत काम आएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।